प्रेगनेंसी की शुरुआत में मॉर्निंग सिकनेस यानी कि जी मिचलाने या उल्टी आने के कारण थकान महसूस हो सकती है। इस दौरान प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन बढ़ने से भी थकान होती है। इसके अलावा प्रेगनेंसी में भावनात्मक बदलाव होने, नींद पूरी ना होने, पोषक तत्वों की कमी, ज़्यादा कामकाज करने, ब्लड प्रेशर और शुगर का लेवल कम होने, खून की कमी यानी कि एनीमिया के कारण भी थकान हो सकती है। इसके अलावा प्रेगनेंसी में वज़न बढ़ने से पाचन क्रिया सुस्त हो जाती है और इस वजह से भी थकान महसूस होने लगती है। दोस्तों, अपनी प्रेगनेंसी व गर्भ में पल रहे बच्चे को लेकर चिंता व तनाव के कारण भी गर्भवती महिला को थकान महसूस हो सकती है। प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में पहुँचने पर बार बार पेशाब आने, पेट बढ़ने के कारण उठने, बैठने और सोने में दिक्कत होने, सांस फूलने, डिलीवरी के बारे में सोचने या अन्य कारणों से तीसरी तिमाही में महिलाओं को ज़्यादा थकान का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान वैसे तो थकान होना नॉर्मल है और इससे गर्भस्थ शिशु को कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा थकान महसूस हो रही हो, बेहोशी जैसे लक्षण महसूस होने लगें तो इस बारे में अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें। ऐसे में डॉक्टर जांच या कुछ टेस्ट करके पता करेंगी कि इतनी थकान क्यों हो रही है, क्योंकि अगर गर्भवती महिला को खून की कमी यानी कि एनीमिया के कारण से थकान हो रही है तो खून की कमी से गर्भ में पल रहे शिशु का विकास प्रभावित हो सकता है। ऐसे में आप अपनी डॉक्टर की सलाह से ऐसे पौष्टिक खाद्य पदार्थों का सेवन करें जो कि खून की कमी दूर कर सकें। तो अब बात करेंगे कि आप कैसे थकान से राहत पा सकती हैं। प्रॉपर आराम करें। दोस्तों, प्रेगनेंसी में अगर आपको थकान हो रही है तो सबसे पहले आपको अपने शरीर की ज़रूरतों को समझना होगा। इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान आपको प्रॉपर आराम करना चाहिए। ऐसे में जब भी समय मिले थोड़ा आराम ज़रूर करें। ऐसे में दिन भर हर काम के लिए टाइम को फिक्स करें और उसी के अनुसार काम करें। हेल्दी डाइट लें। प्रेगनेंसी के दौरान अगर आप पोषक तत्वों से भरपूर भोजन का सेवन करती हैं तो इससे आपकी बॉडी में एनर्जी का लेवल अच्छा बना रहता है, जिससे कि आपको थकान कम महसूस होती है। इसलिए ऐसे में आप कार्बोहाइड्रेट व प्रोटीन युक्त पदार्थों को अपने भोजन में शामिल करें। आप अपने भोजन में हरी सब्जियां, सलाद, दालें, सोयाबीन, दूध, दही, पनीर, दलिया, ताज़े फल, ड्राई फ्रूट, अंडा, चिकन, मछली शामिल कर सकती हैं और ऐसे में ज़्यादा ऑयली, तले भुने और फास्ट फूड से दूर रहें और कैफीन युक्त पदार्थों का सेवन ना करें।
पूरी नींद लें। प्रेगनेंसी में थकान दूर करने का सबसे अच्छा तरीका है प्रॉपर नींद लेना। अच्छी नींद से आपकी बॉडी तरोताज़ा रहेगी और आपको थकान भी कम महसूस होगी। अगर रात में आपकी नींद पूरी ना हो पाए तो दिन में जब भी समय मिले थोड़ी सी झपकी ज़रूर लें। 15 से 20 मिनट की झपकी आपके पूरे शरीर को बहुत आराम देगी और इस तरह से आप प्रेगनेंसी में थकान से राहत पा सकती हैं। बैठने और उठने पर ध्यान दें। आप जब भी बैठी या फिर लेटी हुई हों, आराम से उठें। अगर खड़े होने के दौरान आपको थकावट होने लगे, बेहोशी महसूस हो तो तुरंत बैठ जाएं। सोने के दौरान हो सके तो हमेशा बाईं ओर करवट करके ही लेटें। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। दोस्तों, बॉडी में पानी की कमी से भी थकान महसूस हो सकती है, इसलिए दिन भर में पर्याप्त मात्रा में पानी ज़रूर पिएं। प्रेगनेंसी के दौरान दिन भर में 8 से 10 गिलास पानी आपको ज़रूर पीना चाहिए, क्योंकि पर्याप्त मात्रा में पानी पीने से आपकी बॉडी हाइड्रेट और एनर्जी से भरपूर बनी रहेगी और आपको थकान भी कम महसूस होगी। ऐसे में ताज़े फलों का जूस और नारियल पानी भी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। पैदल सैर करें। प्रेगनेंसी में थकान से राहत पाने का सबसे अच्छा उपाय ये है कि आप रोज़ाना किसी पार्क या मैदान में सुबह और शाम के समय 30 मिनट तक पैदल वॉक करें। ताज़ी हवा में सुबह शाम की सैर करने से आपके शरीर में एनर्जी का संचार होगा और थकान से निपटने में आपको हेल्प मिलेगी। योग व हल्की फुल्की एक्सरसाइज करें। दोस्तों, प्रेगनेंसी में थकान के कारण ज़्यादा कुछ करने का मन नहीं करता, लेकिन आप हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर सकती हैं और ऐसे में थकान से राहत पाने के लिए योग भी काफ़ी असरदार होता है। आप चाहे किसी पार्क में या अपने घर पर ही हल्की फुल्की एक्सरसाइज व कुछ योगासन करके तरोताज़ा महसूस कर सकती हैं। लेकिन अगर आप एक्सरसाइज व योगासन करना नहीं जानती तो आप सिंपली सैर करें, वॉक करें, यही आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अन्य कामों में ध्यान लगाएं। प्रेगनेंसी के दौरान थकान से राहत पाने के लिए आप अन्य कामों में ध्यान लगा सकती हैं, जैसे कि अपनी पसंद का म्यूज़िक सुनने, किताबें पढ़ने, टीवी देखने, खाना बनाने, दोस्तों या अपने परिजनों से बात करके आपको खुशी मिलेगी और थकान भी कम महसूस होगी। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अभी के लिए इतना ही। Good bye.